हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए रेलवे का मॉडल सेट सिक्स, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है रेलवे के आने वाले सारे एग्जाम जैसे कि NTPC, Group D या फिर और कोई भी एग्जाम्स, one day exams के लिए। तो बने रहिए हमारे साथ आपका अपना स्टडी चैनल Ab padhega india में। आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले देखते हैं कोट ऑफ द डे। आज का कोट हमारा क्या कह रहा है कि कामयाबी के दरवाजे उसी के लिए खुलते हैं जो उन्हें खटखटाने की जरूरत करते हैं। That means अगर आपको सक्सेस पाना है तो आपको मेहनत खुद करना होगा, इसके लिए कोई दूसरा आदमी आकर मेहनत नहीं करेगा। सबसे बड़ी बात है, आपको अगर मेहनत करना है तो उसके, उसके लिए उस डायरेक्शन में आपको कार्य करना होगा, ठीक है, आप ही को मेहनत करना होगा। और अगर आज आपके लिए खराब दिन है, टफ टास्क है, तो आगे जाके वो कल कभी ना कभी अच्छा जरूर होगा। चलिए तो अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का हमारा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो कह रहा है कि भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Meghalaya. Meghalaya में कोई रेलवे लाइन नहीं है। देखिए अगर रेलवे की बात करते हैं तो रेलवे से इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ याद रखिएगा रेलवे गेज के बारे में, जो कि बहुत बार एग्जाम, रेलवे के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहले आप याद रखिएगा, एक होता है ब्रॉड गेज, ठीक है, जो ब्रॉड गेज होता है वो होता है one point six seven six metre. उसके बाद याद रखिएगा मीटर गेज, मीटर गेज होता है वन मीटर। उसके बाद होता है नैरो गेज, नैरो गेज को याद रखिएगा zero point seven six two metre. और एक और लास्ट वन याद रखिएगा स्पेशल गेज, जो स्पेशल गेज होता है वो होता है zero point six one zero metre, ठीक है। ये चारों गेज के आपके मीटर के डिस्टेंस आपको याद रखना होगा क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम्स में क्वेश्चन में पूछा गया है। चलिए तो इसके बाद बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number second. Question number second क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है लापाज विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी नगर किस देश की राजधानी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है बोलिविया, ठीक है। देखिए ये जो लापाज है ये सबसे ज्यादा ऊंचा है, मतलब इसकी जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो तीन हजार छह सौ अंठावन मीटर है, ठीक है। और ये दक्षिण ये जो बोलिविया है, ठीक है, ये जो बोलिविया है ये दक्षिण अमेरिका का, ठीक है, दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश भी है, स्थलरुद्ध देश भी है, ठीक है। अब यहाँ पे और ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे अगर मध्य चिली की बात करते हैं तो मध्य चिली से एक चीज़ इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि यहाँ जाड़ों के सीजन में भी बारिश होती है, जाड़ों में भी बारिश होती है, ठीक है। अगर बात हम लोग करते हैं ब्राजील की, तो ब्राजील आप लोगों को पता ही होगा कि ये विश्व का सर्वाधिक कॉफी उत्पादक देश है। क्या है? कॉफी उत्पादक देश है, ठीक है। यहाँ का एक बंदरगाह याद रखिएगा जो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, वो है सांटोस बंदरगाह। क्या है? सांटोस बंदरगाह। और इसी बंदरगाह को कॉफी बंदरगाह भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कॉफी बंदरगाह। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्टार्टअप को बढ़ावे देने के लिए किस राज्य ने भारत का पहला साइबर स्पेस एक्सेलरेटर लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक, ठीक है। अगर हम कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक का कैपिटल है बेंगलुरु, ठीक है। यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं यानी मुख्यमंत्री हैं वो है बी एस येदियुरप्पा।
ठीक है, और अभी फिलहाल में यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है बजूभाई बाला। ठीक है, बजूभाई बाला। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? तो जो नूरजहां का वास्तविक नाम है वो क्या है? इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी मेहरुनिसा। ठीक है, मेहरुनिसा इनका वास्तविक नाम था। देखिए हुआ क्या था कि सबसे पहले ये जो नूरजहां थी मतलब मेहरुनिसा थी, इनका जो शादी हुआ था वो अलकुली बेग से हुआ था। याद रखिएगा, अलकुली बेग से हुआ था, अलकुली बेग से हुआ था। अब इस अलकुली बेग के बाद क्या होता है कि इस अलकुली बेग की मृत्यु हो जाती है। अब जब अलकुली बेग की मृत्यु हो जाती है तो इस जो नूर जहां है मतलब मेहरुनिसा है, इनकी जो इनको लगा दिया जाता है, अकबर की विधवा रहती हैं सलीमा बेगम। ठीक है, अकबर की विधवा रहती हैं सलीमा बेगम, इनके सेवा सत्कार में इनको लगा दिया जाता है मेहरुनिसा को। ठीक है, तो एक बार जब सबसे पहले नौरोज का त्यौहार था, क्या था? नौरोज का त्यौहार था, उस अवसर पर मेहरुनिसा को जहांगीर देखता है और जब जहांगीर उसको देखता है तो उसके सौंदर्य पर मुग्ध हो जाता है और 1611 ईस्वी में उससे विवाह कर लेता है। किससे? मेहरुनिसा से। और जब 1611 में उससे विवाह कर लेता है तो उसी विवाह के बाद इसको मेहरुनिसा को वो नूर महल और नूर जहां की उपाधि देता है। ठीक है, तब से इसका जो नाम होता है वो नूर जहां हो जाता है। और यही नूर जहां ने जहांगीर की क्या बनवाया था? कब्र, या फिर जिसको आप ये बोल सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा कह रहा है जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्पादन किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी ओपेरिन ने। ठीक है, अगर यहाँ पे हम बात करते हैं लुइस पास्चर की, तो इससे ये याद रखिएगा कि इनने क्या किया था, इनने रैबीज के टीका का खोज किया था, रैबीज का एंटीडोट बनाया था, मतलब टीका बनाया था। अगर यहाँ पे बात करते हैं रॉबर्ट हुक की, तो रॉबर्ट हुक से एक इंपॉर्टेंट याद पॉइंट रखिएगा कि इनने क्या किया था, कोशिकाओं की खोज की थी, मतलब इनने सेल खोज किया था और सेल डेवलप किया था। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six कह रहा है कि डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो इसका जो सही आंसर है वो है बास्टन एंड क्रिक्स को। इनने क्या किया था, जो डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल है, याद रखिएगा डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल इन्हें नहीं दिया था बॉस्टन एंड क्रिक ने। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे किसमें? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी मातृशक्ति में। देखिए मातृशक्ति की जो मातृशक्ति में विश्वास करते थे, मतलब मातृ देवी का जो पूजा उन लोग करते थे, उसका जो साक्ष्य मिला है वो मिला है मोहनजोदड़ो से, याद रखिएगा मोहनजोदड़ो से साक्ष्य मिला है इसका। और साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा, उन लोग पृथ्वी की भी पूजा करते थे, पृथ्वी की भी पूजा करते थे, मतलब उर्वरता की पूजा करते थे, और इसका साक्ष्य मिला है हड़प्पा से, ठीक है। और सिंधु घाटी से एक और साक्ष्य मिला है वो है स्वास्तिक चिन्ह का, जो हम लोग आज तक भी यूज करते आ रहे हैं, वो है स्वास्तिक चिन्ह, ठीक है। ये सिंधु घाटी सभ्यता से ही मिला था। अगर हम बात करते हैं हड़प्पा की, तो हड़प्पा 1921 में इसकी खुदाई हुई थी और इसके जो खननकर्ता थे वो हैं दयाराम साहनी, और अगर हम बात करते हैं मोहनजोदड़ो की, मोहनजोदड़ो की तो बात करते हैं उन्नीस सौ, इनकी हुई थी 1922 में और इनको खोज किया था राखल दास बनर्जी ने। किसने किया था? राखल दास बनर्जी ने। ठीक है, चलिए एक चीज और याद रखिएगा कि सिंधु घाटी से कोई भी मंदिर होने का साक्ष्य नहीं मिला है, कहीं भी मंदिर होने का साक्ष्य नहीं मिला है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी गोविंदा राजुली चिंटाला। ठीक है, ये देखिए, ये पहले डिप्टी मैनेजर थे वहाँ, मतलब डिप्टी चेयरमैन थे वहाँ, लेकिन अब इनको मैनेजर के रूप में अपग्रेड कर दिया गया है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं नाबार्ड की, तो नाबार्ड स्टेट, इस नाबार्ड का गठन उन्नीस सौ बेरासी में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वो मुंबई में है। ठीक है, कभी-कभी नाबार्ड का फुल फॉर्म भी आ जाता है एग्जाम में, तो याद रखिएगा नाबार्ड का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है national bank for agriculture rural development. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कश्मीर का वो शासक जो कश्मीर के अकबर के नाम से जाना जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जैनुल आबदीन। ठीक है, अब एक चीज और कश्मीर से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि कश्मीर का मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। याद रखिएगा, मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ललितादित्य, ललितादित्य मुक्तापीड ने, मुक्तापिंड। ठीक है, ये याद रखिएगा कि कश्मीर का मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो ललितादित्य मुक्तापीड ने करवाया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने अपना पहला 12000 हॉर्स पावर वाला इंजन सफलतापूर्वक चलाया है, इसका नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बैच 12। देखिए इसको तय ये कितना है, 12000 एचपी का है, ठीक है, 12000 हॉर्स पावर का है। और इसका अगर इंजन नंबर की आप बात करते हैं तो इसका इंजन नंबर है six double two six double zero two seven. ठीक है, अगर इसको बना, ये बना कहाँ है, कभी कभी ये भी क्वेश्चन आ जाएगा कि ये बना कहाँ है, तो ये बना है इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री मधेपुरा, जो कि बिहार में लोकेटेड है, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री मधेपुरा में। अब बात आती है यहाँ पे आपने एक सिरा सुना होगा बैच 7 बैच 9, ये होता क्या है, तो इसको देखिए, इसमें जो डब्ल्यू ए और जी स्टैंड होता है, ये डब्ल्यू जो स्टैंड होता है वो ब्रॉड गेज को डिनोट करता है। क्या करता है? ब्रॉड गेज को डिनोट करता है। ये जो ए होता है ये एसी को डिनोट करता है, ठीक है, एसी ट्रैक्शन को डिनोट करता है। और जी जो होता है वो गुड्स ड्यूटी को डिनोट करता है, ठीक है, जी जो होता है वो गुड्स ड्यूटी को डिनोट करता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 11। शशांक को किस शासक, शासक ने पराजित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, हर्षवर्धन ने। देखिए हुआ क्या था कि शशांक को याद रखिएगा, प्रभाकर बंधन का बात समझिए। प्रभाकर बंधन जो थे इनके दो पुत्र और एक पुत्री थे, ठीक है, दो पुत्र और एक पुत्री थे। एक पहला पुत्र जो था वो राजवर्धन था, दूसरा पुत्र जो था वो हर्षवर्धन था, और जो पुत्री थी उसका नाम था राजश्री, ठीक है।
तो ये राजश्री की शादी हो जाती है, उसके बाद इसके हस्बैंड को ये शशांक उसके हेल्प करते हैं। तो सबसे बड़ी बात आती है कि ये जो शशांक था ये राजवर्धन को मार देता है, मतलब हर्षवर्धन के बड़े भाई को मार देता है। और साथ ही साथ शशांक के बारे में एक और चीज याद रखिएगा कि इसने क्या किया था कि बोधि वृक्ष को कटवा दिया था। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कि बोधि वृक्ष को किसने कटवाया है, तो शशांक ने कटवाया है। तो ये जो शशांक था वो राजवर्धन को मार दिया था, ठीक है। और उसके बाद फिर क्या, हर्षवर्धन ने इसको शशांक को मार दिया था, शशांक को पराजित कर दिया था। अगर हम बात करते हैं हर्षवर्धन की, अगर हम बात करते हैं हर्षवर्धन की, तो हर्षवर्धन को क्या बोला जाता है? हर्षवर्धन को बोला जाता है अंतिम हिंदू सम्राट। क्या बोला जाता है? अंतिम हिंदू सम्राट भी बोला जाता है, ठीक है। हर्षवर्धन के चीज बारे में एक चीज और याद रखिएगा कि हर्षवर्धन क्या था कि हर एक पांच साल पर संगम पर महापोच, संगम पर, ठीक है, महामोच, महामोच परिषद का आयोजन करता था। क्या करता था? महामोच परिषद का आयोजन करता था। साथ ही साथ ये हर्षवर्धन की कुछ बुक्स हैं वो भी आपको याद रखनी होंगी, उसका नाम याद रखिएगा प्रियदर्शिका, नागानंद और रत्नावली, ठीक है, रत्नावली। इन तीनों की रचना किसने की है? हर्षवर्धन ने की है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number twelve. Question number twelve है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी तीन अनुपात दो, ठीक है। अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय ध्वज की, तो देखिए राष्ट्रीय ध्वज को सबसे पहले संविधान सभा ने कब अपनाया था? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा में अपना लिया था। कभी-कभी यह भी क्वेश्चन आता है कि संविधान सभा में इसको प्रस्तुत किसने किया था, तो इसको प्रस्तुत किया था हंसा मेहता ने। नाम याद रखिएगा, हंसा मेहता ने प्रस्तुत किया था और बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपना लिया गया था। एक चीज और याद रखिएगा, जो तत्कालीन हमारे प्रधानमंत्री होंगे, ठीक है, कौन-कौन? प्रधानमंत्री यानी पीएम, वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट, यानी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जो तत्कालीन में हैं, अगर वो मर जाते हैं तो उनके शोक में बारह दिन तक झंडा झुका रहता है। हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज होता है वो झुका रहता है। और लेकिन अगर कोई पूर्व, मतलब भूतपूर्व प्रधानमंत्री हो, भूतपूर्व प्रेसिडेंट हो या भूतपूर्व उपराष्ट्रपति हो, तब सात दिन झुका रहता है, ठीक है, तब सात दिन झुका रहता है। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत? चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। देखिए अगर वीडियो पसंद आ रहा होगा तो आप लोग जरूर इसको लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टीन कह रहा है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, बाईस मई को मनाया जाता है। और इस बार यानी जो दो हज़ार बीस का जो थीम है वो है our solutions are in nature. क्या थीम है? Our solutions are in nature, मतलब हमारा समाधान प्रकृति में ही है। क्या है? हमारा समाधान जो है वो प्रकृति में ही है। चलिए मई से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेज हैं कोई कोई जो बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसको एक बार देख लेते हैं कुछ कुछ इंपॉर्टेंट को। एक मई को याद रखिएगा मजदूर दिवस मनाया जाता है।
अगर हम बात करते हैं तीन मई को, तो तीन मई को याद रखिएगा प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। आठ मई को याद रखिएगा रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। इकतीस मई को याद रखिएगा तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इकतीस मई को क्या मनाया जाता है? तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूर्य का सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी बुध। और बुध में एक चीज भी याद रखिएगा कि यह सबसे छोटा ग्रह भी है। क्या है? सबसे छोटा ग्रह भी है। चलिए अगर हम बात शुक्र की करते हैं तो ये पृथ्वी का सबसे निकटतम है, ये पृथ्वी का निकटतम है। और इसको क्या बोला जाता है? भोर का तारा भी कहा जाता है, भोर का तारा। साथ ही साथ और पृथ्वी की भगनी भी कहा जाता है, पृथ्वी का भगनी भी कहा जाता है इसको। अगर हम बात यूरेनस की करते हैं, यूरेनस मतलब अरुण की बात है करते हैं। अगर हम अरुण की बात करते हैं तो इसकी खोज सत्रह सौ इक्यासी में हुई थी और किसने किया था? विलियम हर्शल ने किया था। याद रखिएगा नाम, कभी-कभी एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि किसने खोज किया था, तो विलियम हर्शल के द्वारा खोज किया गया था। और ये जो यूरेनस है ये तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। अगर सबसे बड़ा ग्रह की बात करते हैं तो पहले नंबर पे है बृहस्पति, दूसरे नंबर पे है शनि और तीसरे नंबर पे आता है यूरेनस यानी अरुण। ठीक है, यूरेनस के बारे में एक और चीज याद रखिएगा कि ये जो यूरेनस है इसी को क्या बोला जाता है? लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है, लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए कोई दिक्कत? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर हमारा 15 कह रहा है, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में जारी वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार किस राज्य में सर्वे सबसे अधिक वन आच्छादित क्षेत्र बढ़ा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक। देखिए अगर पूछे अभी तत्काल में सबसे ज्यादा है कहाँ वन क्षेत्र, तब हो जाएगा आंसर एमपी, मध्य प्रदेश में है सबसे ज्यादा। लेकिन सबसे ज्यादा बढ़ा कहाँ है, तब हो जाएगा कर्नाटक। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य में तत्पर योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी झारखंड। अगर हम बात करते हैं झारखंड की, तो झारखंड का गठन कब हुआ था? 15 नवंबर 2000 को हुआ था। ये बिहार से अलग हुआ है। 15 नवंबर 2000 को इसका गठन हुआ है। अभी तत्काल में इसके जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं हेमंत सोरेन, हेमंत सोरेन। और जो अभी तत्काल में यहाँ के गवर्नर हैं वो हैं द्रौपदी मुर्मू। याद रखिएगा द्रौपदी मुर्मू। और झारखंड की अगर हम बात करते हैं तो झारखंड में लोकसभा सीट है 14, विधानसभा सीट है इक्यासी। ठीक है, लोकसभा 14, विधानसभा इक्यासी। झारखंड से अगर और कुछ याद रखते हैं तो याद रखिएगा यहाँ बेतला राष्ट्रीय उद्यान है, बेतला राष्ट्रीय उद्यान है। साथ ही साथ याद रखिएगा पारसनाथ वन्यजीव अभयारण्य है, ठीक है, और पलामू वन्यजीव अभयारण्य है। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है झारखंड से रिलेटेड जो याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है, वित्त मंत्रालय ने हरित ऊर्जा उपकरणों के आयात शुल्क में कितने प्रतिशत की वृद्धि की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 20%। ठीक है, ये इसलिए किया गया है कि हमारे देश में जो मेक इन इंडिया है उसको बढ़ावा मिले और जो बाहर से चीज़ें आ रही हैं उन पर थोड़ा लगाम लगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है क्वेश्चन नंबर 18, चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, doctor Jenner ने। मतलब इनका जो पूरा नाम था वो एडवर्ड जेनर था, याद रखिएगा एडवर्ड जेनर था, ठीक है। और ये जो चेचक है वो किसे रोग है? ये चेचक विषाणु जनित रोग है, ठीक है, विषाणु जनित रोग है ये चेचक। अगर हम बात करते हैं लुइस पास्चर की, तो इनने क्या किया था? रेबीज के टीका का, यानी रेबीज का एंटीडोट बनाया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि अगला क्वेश्चन है हमारा, रडार का आविष्कारक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रॉबर्ट वाटसन, ठीक है। अगर हम बात करते हैं रडार की, तो रडार का फुल फॉर्म याद रखिएगा। रडार का फुल फॉर्म होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। क्या होता है? Radio detection and ranging. देखिए रडार होता क्या है? रडार होता है कि सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करके ये गतिमान वस्तु, जैसे कोई भी वायुयान हो गया, जलयान हो गया आदि की दूरी, ऊंचाई या फिर दिशा, डायरेक्शन का पता चलाता है। यही रडार का यूज है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि लोलक की काल अवधि, लोलक यानी आप लोग इंग्लिश में इसको पेंडुलम बोलते होंगे, ठीक है, जो घड़ी में आप लोग देखे होंगे नीचे लगा हुआ होता है। तो ये इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, लंबाई के ऊपर निर्भर करता है। देखिए लोलक की जो काल अवधि होती है वो मेनली दो चीज़ों पर निर्भर करती है, दोनों याद रखिएगा। पहला होता है लंबाई और दूसरा होता है gravity, acceleration due to gravity, जिसको हम लोग बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण। तो अगर लंबाई की हम लोग बात करते हैं तो लंबाई के डायरेक्टली परपेंडिकुलर होता है, मतलब अगर लंबाई बढ़ेगा तो ये टाइम पीरियड भी बढ़ेगा, मतलब पेंडुलम का लोलक की जो काल अवधि है वो भी बढ़ेगी। लेकिन ग्रेविटी के ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब ग्रेविटी बढ़ेगा तो लोलक की काल अवधि क्या होगी, घटेगी, ठीक है। अगर हम लेंथ की बात करते हैं, मतलब लंबाई की बात करते हैं, तो ये होता है टाइम पीरियड, मतलब T is directly proportional to under root L, मतलब जितना लंबाई होगा उसके अंडर, मतलब अगर लंबाई को हम 4 गुना बढ़ा दिया जाता है तो टाइम पीरियड 2 गुना बढ़ेगा, ठीक है। और अगर ग्रेविटी की बात करते हैं तो ये इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, T is inversely proportional to G, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा 21, सूर्य ग्रहण तब होता है जब, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चंद्रमा बीच में होता है। देखिए सूर्य ग्रहण क्या होता है? सूर्य ग्रहण होगा कि सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है, सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तभी चंद्र ग्रहण होता है, जिसको हम लोग सूर्य ग्रहण होता है, जिसको हम लोग सोलर इक्लिप्स भी बोलते हैं। और ये याद रखिएगा, सूर्य जो सूर्य ग्रहण होगा वो हमेशा अमावस्या के दिन होगा, ठीक है। कब होगा? अमावस्या के दिन होगा। अगर हम बात यहीं पे चंद्र ग्रहण के कर लेते हैं तो चंद्र ग्रहण को हम लोग लूनर इक्लिप्स बोलते हैं। और लूनर इक्लिप्स कब होता है? जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाता है, जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाता है। और जो लूनर इक्लिप्स होगा वो हमेशा पूर्णिमा की रात को होगा, ठीक है। मतलब जो हमारा लूनर इक्लिप्स चंद्र ग्रहण होगा वो हमेशा पूर्णिमा को, और जो सूर्य ग्रहण होगा वो हमेशा अमावस्या को होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, चूहा मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, potassium cyanide.
ठीक है, अभी हम बात अगर पोटेशियम साइनाइड को करते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं केसीएन। ठीक है, और इसका उपयोग सोने के खनन में भी होता है। ठीक है, सोना का जो खनन होता है, सोना हम लोग निकालते हैं, उसके उपयोग उसमें भी पोटेशियम साइनाइड का हम लोग यूज करते हैं। अगर हम बात कर लेते हैं इथाइल अल्कोहल को, तो इसको इथेनॉल भी कहा जाता है। इसके फार्मूले की बात करते हैं तो इसका फार्मूला होता है C two H five O H. अगर बात करते हैं मिथाइल आइसोसाइनाइड की, तो इसको बोला जाता है C two H three N O. ठीक है, और यही मिथाइल आइसोसाइनाइड भोपाल गैस त्रासदी जो उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, उसमें यही गैस का रिसाव हुआ था। अगर हम बात करते हैं इथाइल आइसोसाइनाइड का, तो इथाइल आइसोसाइनाइड क्या होता है, C three H five N O. ठीक है, C three H five N O, और ये कोई भी फ्लेक्सिबल या रिजिड फॉर्म्स बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, कांग्रेस ने कब पहली बार भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 1927। देखिए 1927 के मद्रास अधिवेशन में, 1927 के मद्रास अधिवेशन में ही पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी, पूर्ण स्वाधीनता की मांग की गई थी। और इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? इसकी अध्यक्षता किए थे एम ए अंसारी ने। ठीक है, किसने? एम ए अंसारी ने। अगर हम बात यहाँ पे कर लेते हैं 1915 की, तो उन्नीस सौ पंद्रह में, 1915 में कौन सा अधिवेशन हुआ है? बंबई अधिवेशन। ठीक है, और इसमें याद रखिएगा, इसमें लॉर्ड वेलिंगटन भाग लिया था, लॉर्ड वेलिंगटन ने भाग लिया था। बात करते हैं 1942 की, तो 1942 में कोई अधिवेशन हुआ ही नहीं था, क्योंकि 1940 के बाद डायरेक्ट 1946 में अधिवेशन हुआ था। 1935 में भी कोई अधिवेशन नहीं हुआ था, क्योंकि 1934 के बाद डायरेक्ट 1936 में अधिवेशन हुआ था, 1935 में नहीं हुआ था। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आप याद रखिएगा, 1937 का अधिवेशन, 1937 का जो अधिवेशन हुआ था वो फैजपुर में हुआ था, और ये प्रथम बार गाँव में आयोजित होने वाला अधिवेशन था। प्रथम बार गांव में आयोजित होने वाला, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कौन था जो पहली बार गांव में आयोजित किया गया था, तो ये यही था 1937 का फैजपुर अधिवेशन। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए 1915। ठीक है, देखिए, और ये 1915 में लौटे थे, और यही 1915 में ही उन्हें अंग्रेज सरकार के द्वारा क्या मिला था? केसरे हिंद की उपाधि मिली थी, कैसर ए हिंद की उपाधि मिली थी। लेकिन फिर 1919 में जलियांवाला हत्याकांड जो हुआ था उसके विरुद्ध में इनने केसरे हिंद की उपाधि क्या कर दी थी? वापस लौटा दी थी। ठीक है, अगर 1915 की बात करते हैं तो 1915 से एक और चीज़ याद रखिएगा कि 1915 में ही क्या हुआ था? हिंदू महासभा का गठन हुआ था। ठीक है, 1915 में ही हिंदू महासभा का गठन हुआ था, और किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने। ठीक है, मदन मोहन मालवीय ने किया था। अगर बात यहीं पे 1916 से एक चीज़ और भी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि 1916 में होम रूल लीग की स्थापना हुई थी, किसके द्वारा? तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 25। 1565 में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, तालीकोटा का युद्ध। ठीक है, अगर हम तालीकोटा का युद्ध का बात करते हैं तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था किसके बीच? तो ये हुआ था दक्षिणी राज्यों ठीक है, दक्षिण के जितने राज्य थे, जैसे कि उस समय दक्षिण के राज्य थे गोलकुंडा, बीदर, बीजापुर, अहमदनगर, तो ये सब जो दक्षिण के राज्य थे ये किनके बीच, विजयनगर साम्राज्य के बीच विद्युत किए थे, विजयनगर साम्राज्य के विरुद्ध। और माना जाता है कि यही तालीकोटा का युद्ध था, इसी के बाद विजयनगर साम्राज्य का क्या हो गया था, पतन हो गया था। अगर हम बात करते हैं दक्षिण राज्यों की तरफ से, तो जो दक्षिण राज्यों की तरफ से इसका जो नेतृत्व कर रहा था वो था अली, कौन था, याद रखिएगा नाम। तो देखिए जो ये तालीकोटा के युद्ध में जो दक्षिणी राज्य था, जो दक्षिणी राज्यों का नेतृत्व कर रहा था वो था अली आदिल शाह। कौन था? अली आदिल शाह। और इसके बाद जो विजयनगर साम्राज्य की तरफ से कर रहा था नेतृत्व वो था राम राय। याद रखिएगा दोनों का नाम कि विजयनगर साम्राज्य की तरफ से राम राय था और दक्षिण राज्यों की तरफ से अली आदिल शाह था। चलिए बात कर लेते हैं और दूसरे ऑप्शंस की। तो दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे पानी प्रथम का प्रथम युद्ध, ये हुआ था कब? 1526 में। किसके किसके बीच? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें इब्राहिम लोदी क्या हुआ था? हार गया था। फिर बात करते हैं खानवा का युद्ध, तो ये हुआ था 1527 में बाबर और राणा संगा का बीच, इसमें भी राणा संगा क्या हुआ था? हार गया था। फिर बात करते हैं पानीपत, पानीपत का दूसरा युद्ध, तो ये हुआ था 1556 में अकबर और हेमू के बीच, जिसमें क्या हुआ था? हेमू हार गया था। और फिर था एक और याद रखिएगा पानीपत का तीसरा युद्ध, तीसरा युद्ध हुआ था 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, जिसमें अब्दुल शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 26। 26 कह रहा है अभिनव भारत का गठन किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, वीर सावरकर ने। अगर यहीं पे हम भगत सिंह की बात कर लेते हैं तो भगत सिंह से रिलेटेड याद रखिएगा, इनने 1928 में Hindustan Republic Association, Hindustan Socialist Republic Association का गठन किया था। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं सुभाष चंद्र बोस की, तो सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया था। ठीक है, और 1943 में इनने क्या किया था? आज़ाद हिंद सरकार की, आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रशांत तथा अटलांटिक महासागर को कौन सी नहर जोड़ती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, पनामा नहर। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं और दूसरे ऑप्शंस की, अगर हम बात करते हैं स्वेज नहर की, तो ये कहाँ लोकेटेड है? मिस्र में है। और ये किसको किसको जोड़ता है? लाल सागर को भूमध्य सागर से। ठीक है, लाल सागर भूमध्य सागर। अगर हम बात कर लेते हैं कील नहर की, तो ये जर्मनी में है और ये उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ता है, उत्तरी और बाल्टिक सागर को। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं सू नहर की, तो सू नहर अमेरिका में है। ठीक है, और ये किसको किसको जोड़ता है? सुपीरियर झील को हुरन झील से। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 है, कि किस संवैधानिक संशोधन द्वारा छह वर्ष और चौदह वर्ष के बीच के सभी बच्चों के लिए शिक्षा को मूल अधिकार बनाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए छियालीसवां। देखिए इससे पहले दस मौलिक कर्तव्य थे, लेकिन यही छियालीसवां संविधान संशोधन के बाद ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो गए थे। अगर हम बात करते हैं मौलिक कर्तव्य की, तो इसको सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, और इसे लिया कहाँ से गया है? इसे लिया गया है रसिया से, याद रखिएगा, इसे लिया गया है रसिया से। और रखा कहाँ गया है? रखा गया है भाग चार के क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत। ठीक है, चलिए अगर यहीं पे और बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शंस की तरफ, तो अगर हम तिहत्तरवां की बात करते हैं तो ये हुआ था कब? उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे की बात है। और इसमें क्या हुआ था? संविधान में भाग नौ को जोड़ा गया था। ठीक है, भाग नौ को जोड़ा गया था और इसी तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायती राज संबंधी प्रावधान सम्मिलित है। ठीक है, पंचायती राज संबंधी सब प्रावधान सम्मिलित है। अगर हम बात करते हैं तैंतालीसवां संविधान संशोधन की, मतलब 83 का, तो इसे याद रखिएगा कि पंचायती राज में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण का प्रावधान न करने की छूट दी गई है। ठीक है, ना करने की छूट दी गई है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन है, गोवा किस राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र अधिकार में आता है? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा महाराष्ट्र। गोवा आता है मुंबई हाईकोर्ट में। आपको अगर हम बात करते हैं तो देखिए अठारह सौ बासठ में चेन्नई, याद रखिएगा चेन्नई, मुंबई और कोलकाता तीनों हाई कोर्ट का गठन कब हुआ है? अठारह सौ बासठ में। इसके बाद फिर कब हुआ? अठारह सौ छियासठ में इलाहाबाद कोर्ट का हुआ। ठीक है, अगर हम बात यहीं पे महाराष्ट्र हाई कोर्ट की कर लेते हैं तो महाराष्ट्र हाई कोर्ट में क्या क्या आता है? महाराष्ट्र हाई कोर्ट में आ जाएगा महाराष्ट्र, मतलब मुंबई हाई कोर्ट में महाराष्ट्र आ जाएगा, गोवा आ जाएगा और दादर एंड नगर हवेली आ जाएगा। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं कर्नाटक की, तो कर्नाटक हाई कोर्ट का गठन हुआ है अठारह सौ चौरासी में और इसमें सिर्फ और सिर्फ कर्नाटक ही आता है। अगर हम बात करते हैं चेन्नई की, तो इसको अभी बताया ही कि अठारह सौ बासठ में हुआ है और इसमें कौन क्या जो आता है? पांडिचेरी और तमिलनाडु दोनों आता है। अगर हम बात करते हैं भोपाल की, तो ये होता है उन्नीस सौ छत्तीस में और इसमें सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश आता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपको ये देखने के लिए मिल रहा होगा कि हाई कोर्ट जो एक राज्य के लिए, सिंगल राज्य के लिए भी है और ज़्यादा के लिए भी है। तो अगर हम बात करते हैं तो देखिए अनुच्छेद दो सौ चौदह के तहत तो ये है कि एक हाई कोर्ट होगा, हाई कोर्ट का विवरण है अनुच्छेद दो सौ चौदह में। लेकिन अनुच्छेद दो सौ इकतीस हमारा ये कहता है कि दो या दो से अधिक राज्य या संघ राज्य के लिए एक ही हाई कोर्ट हो सकता है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि एक से ज़्यादा अधिक राज्य के लिए, दो या दो से अधिक राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा, ये कौन से अनुच्छेद के तहत? तो दो सौ इकतीस अनुच्छेद के तहत। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी। भारत का वर्तमान लिंगानुपात कितना है? देखिए जब भी अभी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए, मतलब सिंपल सी बात है कि वो दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार आपसे पूछ रहा है।
क्योंकि उसके बाद जनगणना हुआ नहीं है, हर एक दस साल पे होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी नौ सौ तैंतालीस, ठीक है। जिसमें सबसे ज़्यादा राज्य कौन सा है जिसका सर्वाधिक लिंगानुपात है, तो वो है केरल। केरल का कितना है? दस सौ चौरासी है। केरल की बात अगर हम करते हैं तो उसके बाद है तमिलनाडु जिसका नौ सौ छियासठ है, उसके बाद है आंध्र प्रदेश जिसका नौ सौ तिरानवे है, ठीक है। एटलीस्ट आप तीन याद रखिएगा। और अगर सबसे न्यूनतम की बात करते हैं कि न्यूनतम किसका है, तो न्यूनतम जो है वो है हरियाणा का, ठीक है। किसका है? हरियाणा का। और कितना है? एट सेवेंटी नाइन पर एक हज़ार पे, मतलब एक एट सेवेंटी नाइन फीमेल है, एक हज़ार मेल है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। अल्कोहलिक खमीर फर्मेंटेशन का आखिरी उत्पाद क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C ethyl alcohol, ठीक है। इथाइल अल्कोहल को हम लोग इथेनॉल भी बोलते हैं और इसका जो फार्मूला होता है वो C two H five O H होता है। अगर हम लोग फर्मेंटेशन की बात करते हैं तो फर्मेंटेशन को क्या बोलते हैं? किण्वन बोलते हैं। देखिए फर्मेंटेशन है क्या? फर्मेंटेशन एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें कोई भी जटिल कार्बनिक यौगिक को सूक्ष्म सजीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित करवा देते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? फर्मेंटेशन या किण्वन बोलते हैं। और एक चीज़ याद रखिएगा, इस फर्मेंटेशन किण्वन में ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है, ठीक है, ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है। जो हम लोग अल्कोहल शराब, अल्कोहल शराब ये सब जो होता है, सबका जो निर्माण होता है यही फर्मेंटेशन मेथड से ही होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। थर्टी टू क्या है? शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? तो शक्कर के किण्वन से इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A ethyl alcohol, ठीक है। शक्कर के किण्वन से भी क्या बनेगा? इथाइल अल्कोहल बनता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा निम्न में से कौन राज्य सूची में शामिल नहीं है? तो राज्य सूची में शामिल नहीं है, इसका जो सही आंसर होगा वो भी होगा option number A railway police, ठीक है। ये जो निगम कर होगा, राज रेलवे जो होगा वो राज्य सूची में है, निगम कर जो है और ये जो जनगणना है ये दोनों संघ सूची में है, ठीक है। और आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन जो है वो समवर्ती सूची में है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं राज्य संघ और देखिए अगर हम बात करते हैं संघ राज्य और समवर्ती सूची की, तो संघ सूची में संतानवे विषय थी, मूल में अभी सौ है, राज्य में मूल में छियासठ था अभी इकसठ है, समवर्ती में सैंतालीस था और अभी बावन है, ठीक है। ये मूलतः है और ये प्रेजेंट में यानी अभी में है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty four. Question number thirty four हमारा कह रहा है नीति आयोग के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी इसके एक पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है। देखिए इसका गठन योजना आयोग के स्थान पर किया गया था, ये भी सही है। इसका गठन जनवरी दो हज़ार पंद्रह में किया गया था, ये भी सही है। यह सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है, ये भी सही है। लेकिन इसका कोई पूर्णकालिक अध्यक्ष नहीं होता है। जिस समय हमारे कंट्री के जो प्रधानमंत्री होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, वही उसके अध्यक्ष होंगे। जैसे अभी प्रेजेंट में नरेंद्र मोदी हैं, तो अभी नीति आयोग के अध्यक्ष के रूप में नरेंद्र मोदी हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है नरेगा को मनरेगा नाम कब दिया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी दो अक्टूबर दो हज़ार नौ को।
ठीक है, देखिए पहले इसको नरेगा के नाम से जाना जाता था, उसके बाद फिर मनरेगा कर दिया। मनरेगा का मतलब है महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना। और सबसे पहले जो नरेगा था वो 2006 में लागू हुआ था, कहाँ? आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा 2006 में आंध्र प्रदेश में लागू हुआ था। और यही मनरेगा के अंतर्गत क्या है कि अगर आपको 15 दिन तक रोजगार नहीं मुहैया होता है तो आपको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। ठीक है, अगर 15 दिन तक आपको रोजगार मुहैया नहीं होता है तो आपको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 36। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को दुनिया का खान कहा गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी एमबीटी, यानी मोहम्मद बिन तुगलक। देखिए मोहम्मद बिन तुगलक से कुछ पॉइंट और याद रखिएगा। इसी का टाइम जो इब्न बतूता था, मोरक्को का यात्री, वो इसी के समय भारत आया था। ठीक है, और जो अभी आपने पढ़ा था विजयनगर साम्राज्य के बारे में, तो जो विजयनगर साम्राज्य और बहमनी राज है, इसकी स्थापना भी मोहम्मद बिन तुगलक के समय ही हुई थी। ठीक है, और एक चीज़ और कोई इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा कि इसकी मृत्यु पर एक जो इतिहासकार है बदायूनी, ये क्या लिखे थे कि अंततः लोगों को राजा से और राजा को प्रजा से मुक्ति मिल गई। मतलब ये बदायूनी जो लिखते थे वो लिखे थे कि अंततः लोगों को राजा से और राजा को प्रजा से मुक्ति मिल गई। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 37। 37 कह रहा है बौद्ध संगतियों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो प्रथम सुमेलित है, अजातशत्रु शासक थे, द्वितीय में भी कालाशोक थे, सही है, तृतीय अशोक सही है, चतुर्थ में हर्षवर्धन नहीं थे, तो चतुर्थ के समय कौन थे? कनिष्क थे। ठीक है, तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रथम याद रखिएगा, प्रथम राजगृह में हुआ है, दूसरा वैशाली में हुआ है, तीसरा पाटलिपुत्र में हुआ है, और जो चौथा है ये कुंडलबन यानी कश्मीर में हुआ है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 38। किसने कहा था कि साइमन कमीशन के रिपोर्ट को बकवास के ढेर पे फेंक देना चाहिए? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number C, Shiv Swami Iyer ने कहा था। देखिए अगर हम साइमन कमीशन की बात करते हैं तो इसकी जो नियुक्ति थी, ठीक है, ये 8 नवंबर 1927 को हुआ था। कब हुआ था? 8 नवंबर 1927 को। किसकी अध्यक्षता में? जॉन साइमन की अध्यक्षता में, इसीलिए इसका नाम भी पड़ा था साइमन कमीशन, जॉन साइमन की अध्यक्षता में। लेकिन ये भारत कब आया था? भारत आया था 3 फरवरी 1928 को। ठीक है, फिर इसका विरोध हुआ था, लाला लाजपत राय ने किए थे। ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 39 हमारा कह रहा है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। देखिए नई दिल्ली में एक और याद रखिएगा मौसम विज्ञान संस्थान भी है, मौसम विज्ञान संस्थान भी यहीं स्थित है। बात करते हैं अगर वाराणसी की, तो वाराणसी से याद रखिएगा डीजल लोकोमोटिव वर्क यहाँ स्थित है, डीजल लोकोमोटिव। अगर बात करते हैं कानपुर की, तो कानपुर से याद रखिएगा चीनी तकनीकी संस्थान, ठीक है, चीनी तकनीकी संस्थान। और फिर याद रखिएगा एक और भारतीय दलहन शोध संस्थान, ये दोनों कानपुर में स्थित है। अगर हम बात करते हैं लखनऊ की, तो लखनऊ में स्थित है केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र, ठीक है, और केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र, ये दोनों लखनऊ में स्थित है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में रेल लाइन सबसे अधिक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश की अगर बात करते हैं तो इसके प्रेजेंट में गवर्नर कौन है? गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। ठीक है, आनंदीबेन पटेल। अब उसके बाद अगर हम बात करते हैं रेलवे की, तो रेलवे के जो गठन हुआ था वो कब हुआ था? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। और अभी प्रेजेंट में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? अभी प्रेजेंट में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं विनोद कुमार यादव। कौन? विनोद कुमार यादव। चलिए ठीक है, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, साथ ही साथ इसका एक्सप्लेनेशन भी समझ में आ, आ गया होगा अच्छे से। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी तक अगर हमने आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सारे इसी तरह के यूजफुल कंटेंट वाले वीडियो आपको हमेशा मिलते रहे। ठीक है, thanks for watching.